तो चलिए स्टूडेंट, <clears throat> पहले आज की क्लास को स्टार्ट करने से पहले हम बता दें, जो sol वाले स्टूडेंट जिनका एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है उन्होंने अभी रिसेंटली ज्वाइन किया है, कल में किया होगा, शायद मंडे किया होगा, तो उस सिचुएशन में उन स्टूडेंट को आज की क्लास कम समझ में आएगी। तो ऐसा क्या करें कि उनको सारी क्लास समझ में आ जाए? उनको पहली दो क्लास, पहली दो भी छोड़ो, पहली फर्स्ट क्लास वो देखना है, और residential status की तो एक ही क्लास हुई I guess, मेरे ख्याल एक ही हुई है, हाँ एक क्लास, वो देख लेंगे तो समझ में आ जाएगा। जो स्लैब रेट बीच में है उसको अगर आप नहीं भी देखते हैं तब भी आपको income tax पूरा समझ में आने वाला है। तो जब टाइम मिले तब देख लीजिएगा, तो आपका देखने का प्रोसेस ये रहेगा, ठीक है। Very very good evening again. चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने चैप्टर जो स्टार्ट किया था that is residential status. फिर भी मैं कोशिश करता हूँ रिवीजन में सभी बच्चों को थोड़ा बहुत आइडिया लग जाए। तो residential status क्या कहता है <clears throat> और वो भी income tax में। तो सर residential status का अगर हम मतलब समझें तो residential status क्या है देखते हैं। Residential status, residential status है हमारा कि जब कभी भी हम इनकम को इंडिया में से, मतलब हम, हमारा सिटीजन क्या है रेस्पेक्टिव हमें मतलब नहीं है, जब कभी इनकम, एक सेकंड, तो मैं क्या कह रहा था आपसे कि sir what is the residential status, चलिए ध्यान देते हैं। रेजिडेंशियल, रेजिडेंशियल का मतलब बताया था कि जैसे आपका स्टेटस, स्टेटस मतलब जैसे कई बार आपने सुना होगा इंडियन सिटीजनशिप, यानी सिटीजनशिप के बारे में सुना होगा कि कोई पर्सन अगर इंडिया में इतने समय तक रह लेता है तो उसे इंडियन सिटीजन कहा जाता है, कोई कहीं बॉर्न हो जाता है तो सिटीजन। तो सिटीजन का मतलब और residential status का मतलब दोनों अलग-अलग चीजें हैं। सिटीजन तो आपका आधार कार्ड बन गया, पैन कार्ड बन गया, सारे डॉक्यूमेंट्स बन गए, आप हो गए सिटीजन। लेकिन आप income tax के पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ के रेजिडेंट हो या नहीं हो, वो चीजें इस चैप्टर में सिखाया जाता है, that is आपका residential status के अंदर। तो सर residential status में आप स्टेटस हो या नहीं हो, वो सारी बातें इसके अंदर बताई जाएगी, वो बातें इसमें बताई जाएगी। हेलो, तो वो सारी बातें बताई जाएगी। तो ऐसे सिचुएशन में जैसे मैंने बताया आपको कि आ, जैसे मान लेते हैं कि आपको एक पिक्चर दिखाया था मैंने कि कौन है सर ये, ये हमारे जो बाइडन है जो अमेरिका के राष्ट्रपति है। तो जब ये इंडिया घूमने आएंगे तो क्या इसे भी टैक्स देना है? तो जवाब है यस, इसे टैक्स देना पड़ेगा अगर वो income tax के रूल के अंदर जो कैलकुलेशन है उस कैलकुलेशन के अंदर आ गए वो, यानी उस दायरे में आ गए, तो इन्हें भी टैक्स देना पड़ेगा, भले ही ये घूमने के लिए क्यों ना आए हो। ये तो हमारा सिटीजन नहीं है ना इंडिया का, फिर भी इनको टैक्स देना पड़ेगा। ऐसे आपका ये इंग्लैंड यूके के प्रधानमंत्री थे, तो क्या ये इंडिया घूमने आएंगे तो इनको भी देना पड़ेगा? यस, इनको देना पड़ेगा। लेकिन इन दोनों में बस इतना फर्क है, इनके दादा दादी जो थे वो भारत में ही बॉर्न हुए थे क्योंकि ये इंडियन है, और इनके दादा दादी कहाँ बॉर्न हुए थे भाई? यूएसए में ही बॉर्न हुए होंगे, वहां के हैं। चलिए <clears throat> आगे हमने देखा था भैया, अब मैंने बताया था इनको टैक्स देना पड़ेगा। कब टैक्स देना पड़ेगा? तो वेरी सिंपल है, residential status को जानने के लिए आपको दो कंडीशन सेटिस्फाई करना पड़ता है। एक होता है हमारा बेसिक कंडीशन, दूसरा होता है हमारा एडिशनल कंडीशन। बेसिक कंडीशन का मतलब क्या है कि आप जब कभी भी, आप जब कभी भी, आप जब कभी भी, हेलो, अभी कर दो, मैं लाइव क्लास में हूं अभी। तो मैं क्या कह रहा था, ठीक है, तो मैं कह रहा था कि residential status में एक है हमारा बेसिक कंडीशन और एक है हमारा एडिशनल कंडीशन। बेसिक कंडीशन क्या होता है सर? बेसिक कंडीशन का मतलब होता है कि जब आप 182 डेज इंडिया में रह लेते हो तो माना जाता है कि आपने बेसिक कंडीशन कंप्लीट कर दिया है। अगर इन केस आप 182 डेज वाले कंडीशन से बच जाते हो तो गवर्नमेंट आपके ऊपर दूसरा बेसिक कंडीशन लगाते हैं, जो कि होता है कि 60 दिन अगर आप इंडिया में रह जाते हो या फिर 365 दिन पिछले 4 सालों में इंडिया में रह जाते हो, अगर दोनों में से कोई भी एक बेसिक कंडीशन आपने पूरा कर दिया तो आपको जो स्टेटस मिलेगा that is resident मिल जाएगा। अगर इन दोनों में से, इन दोनों देखो और लिखा हुआ, इन दोनों में से आप कोई भी बेसिक कंडीशन कंप्लीट नहीं करोगे तो आपका रेजिडेंट क्या माना जाएगा, नॉन रेजिडेंट। कुछ बातें याद रखना है कि जिस केस के अंदर सिर्फ आपको ये वाला पहला केस ही देखना है, दूसरा केस देखने की जरूरत नहीं है। जैसे अगर आप इंडियन ओरिजिन हो तो सर इंडियन ओरिजिन कौन होते हैं? आप या आपके मम्मी पापा, दादा दादी, नाना नानी। अगर अनडिवाइडेड इंडिया, अनडिवाइडेड इंडिया का मतलब होता है कि भारत जो अनडिवाइडेड है तब बॉर्न हुआ हो, तब वहां पे हमारा अनडिवाइडेड से पहले अगर मतलब जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अगर वो बॉर्न होते हैं इंडिया में, या आप खुद या आपके मम्मी पापा या दादा दादी, तो आपका स्टेटस जो होगा वो इंडियन ओरिजिन में होगा। दूसरा है अगर आप क्रू मेंबर हो, क्रू मेंबर अगर आप जहाज इंडियन शिप के ऊपर एज अ वर्कर काम कर रहे हो तो आप भी इसके अंदर आ जाओगे एक्सेप्शन केस में। तीसरा था आपका Indian resident go outside India for employment purpose, अगर आप इंडिया के बाहर एम्प्लॉयमेंट पर्पस जाते हो तो ये तीन केसेस ऐसे हैं जहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ basic condition number one check करना है, बाकी सभी केस में आपको दोनों कंडीशन चेक करना होगा। इसके बाद सर एडिशनल कंडीशन क्या है, लास्ट क्लास में हम स्टार्ट ही कर रहे थे एडिशनल कंडीशन, तो थोड़ी सी दिक्कत हुई थी, आज हम एडिशनल कंडीशन करेंगे। साथ के साथ अगर आप इंडिया के अंदर डिपार्चर की बात करें, अराइवल की बात करें, इंडिया में काउंट होगा, इंडिया में कहीं भी रुक सकते हो, चाहे धीरे धीरे करके रुको चाहे इकट्ठा रुको, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आइए, हमने देखा था सर residential status में अभी क्या देखा सर, रेजिडेंट के अंदर कितने कंडीशन हो गए, दो बेसिक कंडीशन। अगर हम बात करें बेसिक कंडीशन हो गए नंबर वन और basic condition number two. Basic condition number one में क्या, अगर आप 182 डेज रह लेते हो, बेसिक कंडीशन नंबर टू में आप 60 डेज या 365 डेज रह लेते हो तो क्या होगा। इसी के साथ हमने लास्ट क्लास में कुछ क्वेश्चंस देखे थे, उस क्वेश्चंस को कंप्लीट किए थे। आज जो हम करने वाले हैं that is आज से हमारा स्टार्ट होगा सर एडिशनल कंडीशन, जो कि आज की क्लास अब स्टार्ट होने जा रही है। <clears throat> एडिशनल कंडीशन, सर ये एडिशनल कंडीशन क्या होता है, क्योंकि अभी आपने देखा कि हमें किसी भी income tax वो देगा या नहीं देगा डिपेंड करेगा वो इंडिया में कितने दिन रुकता है, ना कि ये डिपेंड करेगा कि वो भारतीय है या नहीं है, इंडिया में रुकने के ऊपर है। तो अगर रुकने की हम बात करें तो उसके लिए दो कंडीशन थे, बेसिक वाला आपने देख लिया, एडिशनल, एडिशनल में भी बोला गया कि आपको चेक करना पड़ेगा उनका, क्या चेक करना पड़ेगा, दो बातें देखेंगे सर। कौन कौन सी दो बातें देखी जाएगी एडिशनल के अंदर? एडिशनल के अंदर देखा जाए तो दो बातें देखी जाएगी, कौन कौन सी? नंबर वन, आपको टू टाइम रेजिडेंट होना पड़ेगा, टू टाइम रेजिडेंट होना पड़ेगा।
in last ten year में, पिछले दस सालों में आपको दो बार रेजिडेंट होना होगा। अभी समझेंगे, प्रैक्टिकल जब करेंगे तो समझ में आएगा। दूसरी बात बोली आपको कि भाई ये तो पूरा करना, इसके बीच में मैं लगा रहा हूं एंड, यानी इसके साथ साथ दूसरा भी देखना है, seven thirty days in last in last seven year. तो अगर आपने यहां पे आपको तीन स्टेटस दिया जाएगा, अब दोनों कंडीशन को लेके तीन स्टेटस है। एक आपको दिया जाएगा resident, resident and ordinary resident, जिसको मैं आज के बाद शॉर्टकट में ROR बोलूंगा। यानी अगर रेजिडेंट और ऑर्डिनरी रेजिडेंट बनते हो ना तो आप किसी तरीके का इनकम कमाओ, आपको टैक्स तो देना ही देना है, किसी तरीके का इनकम कमाओ। सर कौन कौन सा? जैसे आप कब बनोगे, पहले इनकम की बाद में, पहले कब बनोगे? जब आप एनी वन बेसिक कंडीशन पूरी करोगे। बीसी का मतलब है बेसिक कंडीशन, कोई भी आप बेसिक कंडीशन पूरी करोगे प्लस बोथ एडिशनल कंडीशन पूरी करोगे। सर एडिशनल कंडीशन कौन सी है? दोनों आपके सामने दिख रहे हैं। जब आप कोई भी एक बेसिक कंडीशन पूरी करोगे और दोनों एडिशनल कंडीशन पूरी करोगे तब आपको जो स्टेटस मिलेगा that is ROR, यानी रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरी या रेजिडेंट ऑर्डिनरी रेजिडेंट भी बोल सकते हो। आपको मिल सकता है नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट, रेजिडेंट <clears throat> जिसको हम बोलेंगे NOR। ये कब होगा? जब आप एनी वन बेसिक कंडीशन पूरा कर दो। एनी वन का मतलब basic condition one, basic condition two, plus आप वन एडिशनल कंडीशन पूरा कर दो, यानी आप एडिशनल कंडीशन दोनों मत पूरा करो। अगर दोनों कर दोगे तो आप किस में आ जाओगे? आप तो ROR में आ जाओगे। कोई भी एक एडिशनल कंडीशन पूरा कर दो, या फिर, या फिर any one basic condition plus none of एडिशनल कंडीशन मतलब सिर्फ आपने बेसिक कंडीशन पूरा किया और एडिशनल कंडीशन आप एक भी पूरा नहीं कर पाए तो आपको जो स्टेटस मिलेगा वो मिलेगा NOR, that is non ordinary resident. अभी जब हम प्रैक्टिकल करेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि मैं किन बारे में बात कर रहा हूं और मैं बताना क्या चाह रहा हूं। इसके बाद आपका तीसरा स्टेटस होगा नॉन रेजिडेंट। नॉन रेजिडेंट कब हो गए आप? नॉन रेजिडेंट आप तब हो गए जब आप नन ऑफ या फिर zero basic condition, basic condition complete करो, यानी आप कोई भी बेसिक कंडीशन कंप्लीट ही नहीं करते। तो हमेशा याद रखना, जब आपने कोई बेसिक कंडीशन ही पूरी नहीं करी तो फिर आगे बढ़ेंगे ही नहीं एडिशनल कंडीशन में। तो और चाहे आप दोनों एडिशनल कंडीशन कर दो तब भी आपका जो स्टेटस रहेगा वो नॉन रेजिडेंट रहेगा, चाहे एक एडिशनल कंडीशन कर दो तब भी नॉन रेजिडेंट रहेगा, चाहे कोई भी मत करो तब भी रहेगा। यानी ये तीन स्टेटस है, इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में बोल दूंगा एनआर। कई बार किताब में भी और क्वेश्चन में भी ये वर्ड आपको मिलेंगे, स्टैंडर्ड वर्ड्स है, ROR, NOR और एनआर, ये स्टैंडर्ड वर्ड्स है, किताब में भी देखने को मिलेगा। चलिए आइए, मैं जब तक आपको ये चीजें समझ में ना आ जाए तब तक मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। तो चलिए, यानी सर किसी का residential status और किसी का क्या, मैं इंडिविजुअल की बात कर रहा हूं, जितने बच्चे नए होंगे उनको पहले वाली दो क्लासेस देखनी पड़ेगी कि इंडिविजुअल क्या होता है, एचयूएफ क्या होता है, उनको थोड़ी दिक्कत होगी। अगर residential status आपको जानना हो तो आपको कितनी कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी? दो। सर आपको कितनी कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी? दो। कौन कौन सी? पहला करना पड़ेगा आपको बेसिक, सर दूसरा कौन सा करना है? एडिशनल, एडिशनल कंडीशन। अब बेसिक कंडीशन की बात करें और एडिशनल कंडीशन की बात करें तो बेसिक कंडीशन में भी दो बातें हैं, लेकिन बेसिक में ये है कि और है बीच में, मतलब कोई भी कर दो, या तो 182 डेज आप इंडिया में रह लो, अरे ये क्या लिख दिया, इंडिया में रह लो। सर ये क्या पूरे जीवन भर का है? नहीं, एक साल का, जिस साल का टैक्स निकालोगे उस साल। तो यानी करंट ईयर लिख देता हूं, उसे प्रीवियस ईयर भी बोल दिया जाता है अभी समझाने के लिए। तो अगर एक सौ बयासी दिन रह जाते हो तो आपने कंडीशन पूरी कर दी, या फिर अगर इस ये नहीं कर पा रहे तो दूसरा sixty days and three six five days in last four year. अगर आपने इन दोनों में से कोई भी एक कंडीशन पूरी कर दी तो हम मान लेंगे कि आपने बेसिक कंडीशन पूरा कर दिया। मान लेते हैं रिकी पॉन्टिंग आया क्रिकेट खेलने के लिए और वो एक सौ नब्बे दिन इंडिया में रह गया। कितने दिन रह गया? एक सौ नब्बे दिन। तो इंडिया में एक सौ नब्बे दिन रह गया तो उसने बेसिक कंडीशन कौन सी पूरी कर दी? वन। तो वो रेजिडेंट हो गया इंडिया का for the purpose of tax. ऐसा नहीं कि सिटीजन हो गया, क्योंकि सिटीजन और resident both are different thing. Her citizen बोला जाता है कि हर रेजिडेंट जरूरी नहीं है सिटीजन होगा, लेकिन हर सिटीजन रेजिडेंट हो सकता है। अगर सर ये दोनों अगर चेक कर लिया हो इस दोनों में से कोई भी एक, तो क्या आगे बढ़ना है? अगर इन दोनों में से कोई पूरा नहीं करा तो आगे बढ़ना ही नहीं है आपको। अगर इन दोनों में से कोई एक आपने कंप्लीट कर दिया तो हमें आगे बढ़ जाना है। आगे जो बढ़ना है, आगे कितने कंडीशन चेक करने हैं सर? यहां पे भी दो बातें देखनी है, यानी यहां पे भी एडिशनल कंडीशन नंबर वन है और एडिशनल कंडीशन नंबर टू है। तो सर अगर मैं मजे की बात करूं तो दोनों जगह पे कंडीशन, एक जगह हमारा क्या है additional condition number one, sorry basic condition one, basic condition two, ऐसे एडिशनल में additional condition one, additional condition two. यहां पे क्या बोला गया, ये थोड़ा सा भी जब हम करेंगे तो समझ में आएगा। टू टाइम रेजिडेंट, सर ये क्या लिख रहे हो बार बार, two time resident in last ten year. देखो मैं बुक के लैंग्वेज बिल्कुल भी मैं नहीं लिखता, बुक के अंदर लास्ट प्रीवियस ईयर लिखा होता है, प्रीसीडिंग टेन ईयर लिखा होता है, तो कुछ एक वर्ड में जो सिंपल आपको समझ में आए मैं वो लिख रहा हूं यहाँ पे इसके अंदर। या और दूसरा seven thirty days in last seven year. इस दोनों में से दोनों पूरी करोगे तो बेनिफिट है, अगर कोई एक करोगे तो नहीं। यहां पे देखो मैंने लगा दिया एंड, यानी कोई भी एक बेसिक कंडीशन पूरी करो आगे बढ़ जाओ। फिर अगर आपने दोनों कंडीशन पूरी कर दी तो आपको एक स्टेटस मिलेगा, और स्टेटस पहला नंबर पे कौन सा स्टेटस, आर ओ, तो क्या कहता है, any basic condition plus both एडिशनल कंडीशन, तो आप क्या बन जाओगे? ROR। अगर आपने एडिशनल कंडीशन एक फुलफिल किया या कोई भी नहीं किया लेकिन बेसिक एक कर दिया आपने, तो आपको स्टेटस मिलेगा NOR, यानी एनी बेसिक कंडीशन और प्लस आपका एडिशनल कंडीशन चाहे करो चाहे एडिशनल कंडीशन मत करो, यानी दोनों, चाहे आप एक एडिशनल कंडीशन करो चाहे आप एक भी एडिशनल कंडीशन मत करो। तीसरा क्या बनेगा आपका स्टेटस? NR। NR क्या होगा? आपने जीरो बेसिक कंडीशन किया कि ना तो ये कर पाए ना तो ये कर पाए, तो क्या हमें आगे बढ़ना चेक करने के लिए? जवाब नहीं बढ़ना। हाँ, एक ROR जो होता है ना रेजिडेंट, ऑर्डिनरी रेजिडेंट, एक डीम्ड ऑर्डिनरी रेजिडेंट है जो कि सेक्शन 6(1A के अंदर अमेंडमेंट आया हुआ है, वो हम बाद में देखेंगे, अभी नहीं। ये हमें जो सीख रहे हैं किसी एक व्यक्ति के बारे में ये स्टेटस देखा जा रहा है और ये का बातें लिखी हुई है section 6 sub section 1 income tax act के अंदर ये सारी बातें लिखी हुई है जो कि हम एक्ट की बातें पढ़ रहे हैं। एक क्वेश्चन हो जाए तो ज्यादा बेटर है, एक क्वेश्चन हो जाए तो ज्यादा बेटर है। क्या क्वेश्चन हो जाए सर? मान लेते हैं <clears throat> रिकी पॉन्टिंग, मान लेते हैं रिकी पॉन्टिंग 2010 से, 2010 से हर साल एवरी ईयर 100 डेज के लिए इंडिया आता है। वो कहाँ आता है? यानी रिकी पॉन्टिंग 2010 से हर साल, एक साल की बात नहीं है, हर एक साल वो इंडिया आता है, हर एक साल। तो अगर मैं 2010 से काउंटिंग करूं तो अभी चल रहा है 2024 और हमें जो बताना है ना वो बताना है 2023 और 2024 का स्टेटस, 2023 2024 का स्टेटस। चलो सर, यानी सर हमें बताना है 2023 और 24। पहले आराम से गिनती लिख लेते हैं तो ताकि हम समझ पाएंगे, ध्यान से देखना। इसके बाद इससे पहले वाला साल कौन सा होगा? 2000, बाईस और तेईस। इससे पहले कौन सा होगा? इक्कीस और बाईस। इससे पहले कौन सा होगा? बीस और इक्कीस। इससे पहले क्या होगा? उन्नीस और बीस। इससे पहले क्या होगा? अठारह और उन्नीस। इससे पहले क्या होगा? सत्रह और अठारह। इससे पहले क्या होगा? सोलह और सत्रह। इससे पहले क्या होगा? पंद्रह और सोलह। इससे पहले क्या होगा? चौदह और पंद्रह। इससे पहले क्या होगा? इधर आ जाते हैं, तेरह और चौदह। इससे पहले क्या होगा? बारह और तेरह। इससे पहले क्या होगा? ग्यारह और बारह। इससे पहले क्या होगा? दस और ग्यारह। तो मैं 2010 की ही बात कर रहा था, दस ग्यारह। हर साल कितने दिनों के लिए आ रहा है ये? अगर देखा जाए तो हर साल ये जो आ रहा है वो कितने दिन के लिए? यहाँ पे कितने दिन के लिए आया? सौ दिन। यहाँ पे कितने दिन के लिए आया? सौ दिन। यहाँ पे हंड्रेड डेज, यहाँ पे हंड्रेड डेज, यहाँ पे हंड्रेड डेज। तो हर किसी के आगे हम लगा देते हैं हंड्रेड डेज और यहाँ पे सौ दिन। ठीक है, अभी टाइम चेंज का भी तो नहीं पॉसिबल है, देखते हैं अभी, पहले तो ये पहले स्टार्ट तो करें। <clears throat> और सर हमारे पास जो कंडीशंस हैं, कंडीशन यही है ना हमारे पास, यानी दो कंडीशन है, ये दोनों कंडीशन मैं वहाँ लिख लेता हूँ, ये दोनों कंडीशन मैं पीछे लिख लेता हूँ, आपके सामने सामने रहेगा तो चाहे हम भले ही आज एक क्वेश्चन करें लेकिन हम तसल्ली से करेंगे। चलो आपके सामने दोनों कंडीशन लिख लेते हैं।
दोनों कंडीशन, ये कंडीशन है 182 डेज, ठीक है, ये कंडीशन है 182 डेज और आप सभी के सामने कंडीशन है। तो बोला गया कि भैया आपको पहले सबसे पहले क्या चेक करना चाहिए, बेसिक कंडीशन। और बेसिक कंडीशन में कितने बातें हैं, बेसिक कंडीशन या तो वन या टू। वन में क्या कहता है, आपको कितने दिन रहना है, फटाफट कमेंट में भी बताओ आपको कितने दिन रहना है, 182 डेज। हमें निकालना इस साल का इसका स्टेटस है। तो क्या इस साल ये 182 डेज इंडिया में रहा? तो यानी बेसिक कंडीशन नंबर वन चेक करने में ये क्या हो गया, फेल। तो 182 डेज इंडिया में रहा ही नहीं, तो बेसिक कंडीशन वन फेल। तो जैसे ही फेल होगा तो गवर्नमेंट पता है क्या, उसको रेजिडेंट बनाना चाहती है हर बार। जैसे ही उसको गवर्नमेंट रेजिडेंट बना लेगी ना तो उसकी सारी कमाई पर टैक्स ले लेगी गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट इसी चाल में फंसाना चाहती है कि तू कैसे ना कैसे करके रेजिडेंट बन जा बस, फिर तू चाहे बाहर क्रिकेट खेल के पैसा कमा रहा हो, चाहे तू ऑस्ट्रेलिया में कितना पैसा कमा रहा हो, हम सब पे तेरे से टैक्स ले लेंगे। तो उनका ये मुद्दा होता है, बोलता है अच्छा यानी वो रेजिडेंट अब नहीं बन पाए, तो बोला अब दूसरा रूल लेके आई गवर्नमेंट जानबूझ के कि इस बड़े वाले दिन से बच गया तो छोटे वाले दिन में चेक करेंगे। तो बोला कि दूसरा कंडीशन क्या है, तुझे साठ दिन रहना है करंट ईयर में, और लगातार पिछले चार सालों में, पिछले चार सालों में कितने दिन रहने, तीन सौ। तो क्या वो करंट ईयर में साठ दिन रह रहा है? यहां सिक्सटी डेज तो रह रहा है, वो सिक्सटी डेज रह रहा है ना इसमें, तो सौ दिन रहा। और इससे जस्ट पिछले चार सालों में कितने दिन का कंडीशन लगाया, तो इससे जस्ट पीछे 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 चार साल बस। तो पीछे इस इन दिनों में वो तो तीन सौ पैंसठ से कहीं ज्यादा है। कितने दिन रह पाया इन दिनों में वो? चार सौ दिन रह पाया है। तो इसका मतलब बेसिक कंडीशन वन से तो बच गया ये, लेकिन बेसिक कंडीशन नंबर टू के अंदर ये आ गया। तो पहला बेसिक कंडीशन हमारा, मतलब बेसिक कंडीशन नंबर टू इसने क्या कर दिया, कंप्लीट। जैसे ही इसने बेसिक कंडीशन, अगर इसको देखा जाए तो यहाँ चार सौ दिन रह लेता है। जैसे ही ये बेसिक कंडीशन नंबर कौन सा पूरी कर जाता है, बेसिक कंडीशन नंबर टू पूरी कर गया। जैसे ही बेसिक कंडीशन कोई भी पूरी कर दे, हम इसका फिर चेकिंग करेंगे, कौन सा कंडीशन, एडिशनल कंडीशन।
अब बोला गया जैसा तूने बेसिक कंडीशन ना पिछले 10 साल में तुझे दो बार बेसिक कंडीशन पूरी करनी होगी तो रेजिडेंट होगा। रेजिडेंट का मतलब क्या होता है? मैंने बोला दो बार रेजिडेंट। रेजिडेंट का मतलब होता है आपने कोई भी एक बेसिक कंडीशन पूरा कर दिया तो आपको रेजिडेंट बोल दिया जाता है। तो आपको अब मैं क्या चेक करूंगा पिछले 10 सालों में, तो 10 साल गिन लेते हैं, जैसे कि पिछला साल तो यहीं से स्टार्ट होगा, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये 10। इससे पीछे वाले साल जो दे रखे हैं हमारे लिए यूजलेस है, किसी काम के नहीं है। इसको दो बार बेसिक कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी पिछले 10 सालों में, दो बार बेसिक कंडीशन। तो पहली तो कहीं भी पूरी नहीं कर रहा, यहां पे लगाते हैं क्या बेसिक कंडीशन नंबर 2 अगर इसको देखा जाए और इससे जस्ट पीछे 4 साल जाया जाए तो क्या इस वाले साल में वो रेजिडेंट हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? हो जाएगा रेजिडेंट। इस वाले साल में क्या हो जाएगा वो? तो पिछले 10 सालों में एक बार तो उसने और बेसिक करंट ईयर में तो करना ही करना है, उससे पिछले 10 सालों में एक बार तो वो रेजिडेंट हो गया। अब उससे पीछे वाले साल में आते हैं। अगर मैं इस साल, इस वाले साल में चेक करूं तो ध्यान देना, क्योंकि हर साल का अपना एक अलग स्टेटस है। इस साल का क्या है, वो रेजिडेंट है। इस साल में अगेन बेसिक कंडीशन नंबर 2, क्योंकि 100 दिन रह रहा है, और यहां से पीछे 4 साल जब हम काउंट करेंगे तो ये आ जाएगा। तो अगेन यहाँ पे 400 दिन, तो फिर से इसने बेसिक कंडीशन नंबर 2 और पिछले 4 सालों में 365 दिन वाला कंप्लीट कर दिया। तो क्या यह दो बार रेजिडेंट हो पाया पिछले 10 सालों में? 10 साल तो इसका कहां बन रहा था यहां, जबकि वो 10 साल से पहले ही क्या बन चुका है, दो बार रेजिडेंट बन चुका है। समझिएगा बात को। तो यानी एडिशनल बेसिक कंडीशन तो एक कंप्लीट किया, अब एडिशनल कंडीशन पे आ गई बात, और एडिशनल कंडीशन नंबर 1 भी इसने कंप्लीट कर दिया। 2 पूरा करते ही ये बचेगा नहीं, सारी इसकी इनकम, सारी जायदाद इंडिया के अंदर आ जाएगी, इसके लेने लेके आना पड़ेगा, ऐसा रूल बनाया हुआ है। अब 2 में क्या बोलता है कि भैया 730 दिन रहने हैं, कब? पिछले 7 सालों में। तो एक बार चेक करते हैं, 730 दिन पिछले 7 सालों में, तो पिछला साल यहीं से कैलकुलेट होगा ना इसका, ये तो करंट ईयर है, ये तो करंट ईयर है, तो पिछले तो 1 2 3 4 5 6 7, कितने दिन रहा वो? 700 दिन रह गया। कितने दिन रह गया वो? यानी एडिशनल कंडीशन नंबर 2 नहीं कर पाया पूरी। तो अब एडिशनल कंडीशन नंबर 1 का भी कोई मायने रह नहीं जाता। तो जब कभी कोई बेसिक कंडीशन पूरी कर दे और एडिशनल कंडीशन कोई एक या कोई भी ना पूरा कर पाए तो इसका residential status क्या होता है सर? इसका residential status क्या होता है? हमने अभी लिखा, पीछे कहाँ लिखा था, मेरे तो चला भी गया, एक छोटे छोटा ये रहा, ऊपर तो लिख रखा है, यहाँ पे भी तो है। उसका residential status क्या होता है? जब कोई भी एक बेसिक कंडीशन कर दे, एडिशनल कंडीशन कर दे या ना करे कोई एक, तो उसका स्टेटस होगा NOR, तो हमारे क्वेश्चन के अंदर जो ये रिक्की पॉन्टिंग है इसका स्टेटस हो गया N O R, non ordinary resident. Sir हम ये निकाल क्यों रहे हैं? क्योंकि इनकम, कौन सी इनकम पे इस पे टैक्स ले, जो भारत के अंदर इसने पैसे कमा लिए उस पे टैक्स ले या जो विदेश में भी कमा रहा है उस पे टैक्स ले, वो डिपेंड करेगा कि तुम्हारा एक्चुअल स्टेटस क्या है। अगर आपका स्टेटस हो जाता है ना R O R, R O R, तो फिर तो आपको बाहर भी पैसा कमाओगे तो आपको इंडिया में टैक्स देना पड़ेगा। अगर आपका स्टेटस हो जाता है NOR तो कुछ इनकम पे देना पड़ सकता है और कुछ पे नहीं देना पड़ सकता। अगर नॉन रेजिडेंट हो जाते हो तो आप क्लीन चिट बच जाते हो, आपको बहुत मिनिमम इनकम के ऊपर टैक्स देना होता है। तो ऐसे कौन-कौन से इनकम पे उसको टैक्स देना है, कौन-कौन से पे नहीं देना, वो जब हम टोटल इनकम निकालेंगे इसी चैप्टर के अंदर, दूसरा पार्ट है, तब सीखेंगे हम। तो आपका यहाँ पे क्या आप सभी स्टूडेंट को ये समझ में आया कि एडिशनल कंडीशन और बेसिक कंडीशन कैसे हमें चेक करना है किसी भी इंडिविजुअल, किसी भी व्यक्ति का, एक तरीके से बोल सकते हैं। चलो बताओ, हर किसी को क्लियर है? फटाफट बताओ कमेंट में। NOR बता दिया हितेश ने, हर किसी स्टूडेंट को क्लियर है? चलिए फिर भी मैं कहूँगा देखो जिनको फर्स्ट क्लास है, मैंने ये बेसिक कंडीशन पूरी क्लास में, मतलब तीन क्लास के बाद मैंने बेसिक कंडीशन दो क्लास के बाद बताया था, तो जब आप स्टार्टिंग से देखेंगे ना तो आपको बिल्कुल समझ में आएगा। अभी आपको दिमाग पर जोर डालना पड़ेगा कि ये आएगा कि नहीं आएगा। जब आप पूरी क्लासेस देख लेंगे तो आपको ऐसा लगेगा ये आना तो पक्का ही है, ठीक है। अब मान लो मैं एग्जाम्पल चेंज कर देता हूं, मान लो अज्यूम कर लेते हैं हम, क्या अज्यूम कर लेते हैं कि रिक्की पॉन्टिंग जो है वो मान लो 705 दिन आता, सॉरी 105 दिन आता, वो हर साल कितने दिन आता? 105। अगर वो हर एक साल 105 दिन आता, क्या उसका स्टेटस अभी भी NOR ही होता? अब दिमाग लगाइएगा, क्योंकि बेसिक कंडीशन तो तब भी पूरी करता, एडिशनल कंडीशन नंबर जब 100 में पूरी कर रहा था तो 105 में भी पूरी करता, बस एडिशनल कंडीशन नंबर 2 के पास हमारा सारा का सारा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ। तो हम सीधा अगर एडिशनल कंडीशन नंबर 2 7 सालों में अगर 105 से मल्टीप्लाई करें तो कितने दिन हो जाते हैं, हमें 730 करना है ना, तो 7 इंटू में 105, तो भैया ये तो हो गया 135। तो इस सिचुएशन में, सॉरी एक सौ मतलब कि, अ, 735, इस सिचुएशन में इसने एडिशनल कंडीशन नंबर 2 भी पूरा कर दिया। तो जब कभी कोई बेसिक कंडीशन एक और बोथ एडिशनल कंडीशन कर दे तो ऐसे सिचुएशन में उसका स्टेटस हो जाता है ROR। तो अगर ये 105 दिन के लिए आता तो इसका स्टेटस माना जाता ROR।
अब बात को समझिएगा, एक बच्चे ने पूछा कि सर अगर दोनों बेसिक कंडीशन पूरी कर दे तो क्या कुछ बनने वाला है? नहीं, आप दोनों करो या दोनों में से कोई एक करो, आपका कोई फर्क नहीं पड़ने वाला स्टेटस पे। कहीं सोचो सर दोनों हम टोटल मिला के तीन ही करने हैं ना, दो एडिशनल और एक बेसिक, तो हम दो बेसिक और एक एडिशनल कर दे तो चलेगा? तो नहीं चलेगा भाई, आपको बेसिक कोई भी एक करो या दोनों करो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एडिशनल दोनों ही करना पड़ेगा आपको। तो बन जाएगा हमारा ROR। सभी स्टूडेंट का लगभग जवाब आ गया ROR। एक सवाल मैं आपको देता हूं, रजिस्टर पेन उठाइएगा और खुद करने की कोशिश करिएगा, देख लेते हैं अगर मेरे पास कोई सवाल हुआ इस तरीके से। चलिए हम्म, ये करवा चुके हैं। देखो रिकी पॉन्टिंग वाला जो मैंने बोला था, आपकी किताब का ही क्वेश्चन है ये, और ये मैंने करा दिया। 100 दिन और 110 दिन था, तो ये क्वेश्चन तो मैंने करा ही दिया, आपके बुक में ही क्वेश्चन है। और बुक कौन सा है बहुत सारे बच्चे पूछेंगे, तो डॉक्टर गिरीश आहूजा, अभी बुक मार्केट में नहीं आई, एकदम न्यू बुक लेना पड़ेगा। बहुत सारी चेंजेस हैं आपके income tax में, बहुत सारी, हर साल ही चेंज होता है ये तो। चलो भाई साहब ये क्वेश्चन करें कि return stay in India, resident in India assessment year 2024-23। मैं चाह रहा हूं कि आज की क्लास में मैं बुक के क्वेश्चन ना दिखा के मैं अपने क्वेश्चन दिखा दूं तो बेटर रहेगा। आपको स्टेटस बताना है। मान लो मिस्टर सोहन, मान लो mister Sohan, point number one, हमें 2023 और 2024 में 180 डेज रहता है, 2022 और 2023 में 125 दिन रहता है, 2021 और 2022 में 205 दिन रहता है, 2020 और 2021 में एक सौ पिचासी दिन रहता है, 2019 और 2020 में 300 दिन रहता है। आपको बताना है, आपको बताना है मिस्टर सोहन का residential status, residential status.
कौन से साल का? 2023 और 2024। एक असेसमेंट ईयर भी होता है, मैं वर्ड यूज ही नहीं कर रहा कि नए बच्चे हैं वो कंफ्यूज हो जाएंगे, तो इसलिए पहली क्लास अगली क्लास में जब आएंगे तो फर्स्ट क्लास आप देख के आइएगा और जो क्लास बोल रहा हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ ज़्यादा कराऊंगा भी नहीं, बस बस थोड़ा थोड़ा करा रहा हूँ, जो कि बहुत डर डर के करा रहा हूँ कि आपको समझ आ जाए। आप बताइए इसका residential status क्या होगा। आप जोड़िए जैसे मैंने जोड़ा था। सबसे पहले तो रूल लगाइए नंबर वन, आप चेक करिए सबसे पहले क्या, बेसिक कंडीशन चेक करिए, बेसिक कंडीशन। अभी मैंने तो सिर्फ कैलकुलेशन बताया, इसके आंसर्स को कैसे लिखना है वो भी मैं सिखाऊंगा कि भाई छह नंबर का ग्यारह नंबर का क्वेश्चन आएगा तो बस ऐसे जोड़ घटा जमा माइनस प्लस करके दिखाएंगे तो हो जाएगा क्या? नहीं, इसको लिखना क्या है एक्चुअल वो भी तो आना चाहिए ना आंसर। अभी तो सिर्फ आंसर एक्चुअल कैलकुलेट करना सीखेंगे, फिर उसको रिटर्न करना सिखाऊंगा। आ, सिद्धू का कहना है सर आर ओ आर होगा, सिंधु सिद्धू आर ओ आर होगा। अमित का भी कहना है सर आर ओ आर होगा। तनिष्क का भी कहना है आर ओ आर होगा। नेहरा का भी कहना है, क्या है, हाँ नेहरा का भी, नसहरा का भी कहना है आर ओ आर होगा। हितेश का भी कहना है आर ओ आर होगा। क्या आपको क्या लगता है बेसिक कंडीशन वन पूरी की? चेक करो चला। क्या सर इसने बेसिक कंडीशन वन पूरा किया? बेसिक कंडीशन नंबर वन क्या कहता है, आपको कितने दिन रहना था? एक सौ, लेकिन नहीं रहा, बेसिक कंडीशन वन नहीं पूरी कर पाया। तो अब हमें इस पे कौन सा लगाना है बेसिक कंडीशन। अब ये मान लेते हैं ये भैया परमानेंट यूएसए ही रहता है, ये मान लो परमानेंट। मेरे क्वेश्चंस में थोड़ा सा इसका नाम लिख दिया ना क्योंकि ये इंडियन ओरिजिन हो गया, तो मेरा एग्जाम्पल कुछ बच्चे बोल सकते हैं, इसका नाम थोड़ा अंग्रेज वाला रख देते हैं, मान लेते हैं मिस्टर जॉन, मिस्टर जॉन, ठीक है। अब पहला तो नहीं पूरी कर पाए ये 182 डेज वाला। अब क्या इस पे हमें बेसिक कंडीशन टू लगा देना चाहिए? लगाना चाहिए। सिर्फ तीन ऐसे केसेस है जहां नहीं लगाना चाहिए, ठीक है। वहां पे कौन सा लगेगा? सिर्फ बेसिक कंडीशन वन ही लगेगा। मैं अभी वो एक्सेप्शन वाली बात ही नहीं कर रहा, तो लगा दो भाई। तो क्या कहता है basic condition two, current year में कितने दिन और पिछले चार सालों में, पिछले चार साल एक दो तीन चार कितने दिन? तो क्या पिछले चार सालों में तीन सौ पैंसठ दिन रह गया? अरे तीन सौ पैंसठ से तो बहुत ज्यादा दिन रह गया, तो फर्क नहीं पड़ता, कम नहीं होना चाहिए। तो बेसिक कंडीशन इसने टू तो पूरा कर दिया, तो यानी basic condition number two done. अब हमें क्या चेक करना होगा? Additional condition. सबसे पहले एडिशनल कंडीशन वन क्या कहता है? पिछले दस सालों में कित दो बार बेसिक कंडीशन पूरा करो। तो पिछले दस सालों में देखें, इसमें नहीं किया, इसमें तो कर दिया उसने, है ना। और वैसे हालांकि इसमें भी कर रहा है वो, अगर आप दूसरा बेसिक कंडीशन नंबर टू चेक करोगे, अगर वन चेक करते हैं, जरूरी नहीं है टू लग गया तो हर बार टू चेक करो, वन कर लो भाई, इसमें कर दिया और इसमें भी, तो दो बार तो रेजिडेंट और इसमें भी हो गया, ये तो तीन बार रेजिडेंट हो गया। तो हमें चाहिए कितने बार था, तो एडिशनल कंडीशन नंबर वन को भी इसने कर दिया। अब एडिशनल कंडीशन नंबर टू को चेक करेंगे। अगर इसने एडिशनल कंडीशन नंबर टू क्या कहता है, सात सौ तीस दिन, कब तक, पिछले सात सालों में अगर इसने करा तो ठीक है, नहीं करा तो इसका स्टेटस NOR हो जाएगा। तो देखते हैं भैया पिछले सात साल, सात साल तो है ही नहीं, तो कोई बात नहीं, जितने हैं उसी में चेक करो। तो क्या यहाँ पे हो रहा है, एक बार ऐड कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं। एक सौ पच्चीस प्लस दो सौ पाँच प्लस वन एटी फाइव प्लस तीन सौ, तो ये तो आठ सौ पंद्रह दिन रह गया पिछले चार सालों में, सात साल की तो छोड़ो। तो एडिशनल कंडीशन नंबर इसने टू भी कंप्लीट कर दिया। जब ऐसा हो जाए तो स्टेटस क्या बन जाता है इसका, रेजिडेंट एंड या रेजिडेंट ऑर्डिनरी रेजिडेंट का इसका स्टेटस बन गया है। R O R, sir N O R होगा सर, आर ओ आर ही है, R O R, R O R, समझ में आया? तो सर ये हम निकाल क्यों रहे हैं, ताकि इनकम निकाले। जो बच्चे नए हैं, मैं बार बार कह रहा हूं, जितने बच्चे नए हैं उनको आपको पहले पुरानी क्लास देखनी पड़ेगी। इसलिए मैं इस चैप्टर को चाहता तो मैं आज बहुत सारे क्वेश्चन करा देता, लेकिन इसमें इतने सारे टर्म्स आएंगे तो मैं उम्मीद करूंगा, क्योंकि अभी संडे आपका एग्जाम खत्म हुआ है और पहली क्लास है, तो आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि कुछ बेसिक चीज़ें बताएं। तो एक तो आपको कौन-कौन सी वीडियो देखना है, एक इंट्रोडक्शन देख लेना है आपको। इंट्रोडक्शन देखने के साथ-साथ आपको रेजिडेंशियल इंट्रोडक्शन देखना है। इंट्रोडक्शन में जो सिलेबस बताया हुआ है, मैं आपके लिए लिख देता हूं क्या-क्या वीडियो देखना है। सबसे पहले तो आप सिलेबस देख लीजिए, ठीक है। नंबर दो पे आप इंट्रो देखिए, और इंट्रो के अंदर भी आप सिर्फ एक दो क्लासेस देखिए, बहुत है। उसके अंदर तीन क्लास है, I guess तीन से चार क्लास है, आपने सिर्फ दो ही क्लास देखना है। आपको मैं सिर्फ ये बोलना चाहता हूं कि आगे समझ में आ जाए। हालांकि एक दिन के अंदर आप चाहें तो तीन क्लास बड़े आराम से देख सकते हैं। नंबर तीन की बात करें तो नंबर तीन पे आपको residential status स्टार्ट करना है। उसकी class number one, class number two और क्लास नंबर थ्री, तीसरी क्लास भी देख लोगे तो एकदम आप income tax सब्जेक्ट के अंदर पूरा कंफर्टेबल हो जाओगे और फिर आने वाले क्लास के अंदर आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपका कोई टॉपिक छूट गया है।
एसी कंडीशन नंबर वन एक बार दोबारा बता दो सर। एसी यानी आ, पिछले क्वेश्चन में बच्चे पूछ रहे हैं कि सर पहला एडिशनल कंडीशन वन बता दो। तो एडिशनल कंडीशन नंबर वन क्या कहता है कि भैया पिछले आपको दो बार रेजिडेंट होना है, दो बार यानी दो बार बेसिक कंडीशन पूरा करना है। मैं अगर सिंपल शब्द में बोलूं, एडिशनल कंडीशन नंबर वन क्या कहता है, आपको दो बार कौन सी कंडीशन पूरी करनी है पिछले दस सालों में बेसिक कंडीशन। तो दो बार देखो, एक बार क्या इस वाले साल में बेसिक कंडीशन पूरी करी उसने, जवाब होगा यस, क्योंकि 182 होना चाहिए, 205 है। क्या इस वाले साल में इसने बेसिक कंडीशन पूरा किया, जवाब यस, 182 होना चाहिए। तो पिछले 10 क्या पिछले तीन साल में इसने दो बार रेजिडेंट पूरा कर दिया, तो अगर जिसने दो बार रेजिडेंट पूरा कर दिया तो हम मान लेंगे एडिशनल कंडीशन नंबर वन पूरा हो गया है। क्लियर है यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर? जो स्टूडेंट स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं, मतलब स्टार्टिंग से क्लास रह, ले रहे हैं, उनको कुछ होमवर्क देना चाहूंगा। छोड़ो ये क्वेश्चंस मैं ही करा दूं तो बढ़िया है। देखो एक बार मैं पढ़ देता हूं, जो कर पाए कर लेना, नहीं तो फिर पढ़ने के बाद जब प्रैक्टिस करोगे डेफिनेटली हो जाएगा। ये कहता है X comes to India from America first time. भैया एक्स है वो अमेरिका से पहली बार भारत में आया, तो अमेरिका नहीं है वो तो। कब आया? ही रिटर्न होम कंट्री, और वापस भी भाग गया ये। कब भाग गया वापस? पांच सात। He will be resident for, अरे ये क्वेश्चन तो मैंने करा दिया है, ये क्वेश्चन मैंने करा दिया, वीडियो में मिल जाएगा, करा दिया, ये वीडियो में मिल जाएगा आपको। मैं अगली क्लास में बताऊंगा आपको, क्योंकि अब बस मुझे इसका था दिक्कत कि कितना डिले चलेगा, तो जो ऑफलाइन वाले हैं आपको भी कौन कौन सी दो क्लासेस हैं वो मैं लिंक दे दूंगा, जिससे आपको क्या करना है वो देख लेना है, दो तीन क्लास जो मैंने बोला, फिर आगे की क्लास आपको पूरा समझ में आने लगेगा। किसी स्टूडेंट को जो क्लासेस देखनी है उसमें प्रॉब्लम है तो बताइए, और जब तक बुक नहीं आ जाती तब तक हम थोड़ा स्लो भी चलने वाले हैं, क्योंकि बुक से फिर होमवर्क इकट्ठा देंगे तो फिर बेटर रहेगा।